हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel jobs in shorts पे। हमेशा की तरह आज मैं फिर से आपके लिए एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों, जो कि हमारे पास निकल कर आई है Kerala state cooperative service examination board की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, यह जॉब vacancy है CSEB Kerala recruitment 2023, जिसे कि 122 Junior Clerk, DEO और System Administrator Posts के लिए जारी किया गया है। सैलरी की बात की जाए तो ये आपको दस हज़ार छः सौ नब्बे रुपये से लेकर तिहत्तर हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ तक की मिल जाएगी, जबकि जॉब लोकेशन आपका तिरुवनंतपुरम केरला ही होगा। अगर वहीं बात कर लेते हैं इस फॉर्म का आवेदन करने के लिए अप्लाई मोड क्या रखा गया, तो इसे कंप्लीटली ऑफलाइन रखा गया है दोस्तों। तो आइए बिना देर किए इस जॉब vacancy के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम हर रोज आपके लिए नई नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर आते ही रहते हैं। साथ ही इस वीडियो को पूरा देखें और लाइक और शेयर करना न भूलें। सबसे पहले बात कर लेते हैं पोस्ट वाइज vacancy डिटेल्स की। तो असिस्टेंट सेक्रेटरी के लिए दो vacancy है, Junior Clerk या कैशियर के लिए एक सौ छह vacancy है, सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर के लिए चार vacancy है, डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी DEO के लिए दस vacancy है। अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो जिन कैंडिडेट्स ने diploma, degree, BCom, BSc, B या बीटेक, ग्रेजुएशन, एमएससी या फिर एमसीए कर रखा है किसी भी ऑर्गेनाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, वो सारे कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं अगर बात कर लेते हैं पोस्ट वाइज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो असिस्टेंट सेक्रेटरी पोस्ट के लिए जिन कैंडिडेट से डिप्लोमा, बीकॉम, बीएससी या एमएससी कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं Junior Clerk या कैशियर पोस्ट के लिए जिन कैंडिडेट से डिप्लोमा, डिग्री या बीकॉम कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। अगर System Administrator Posts की बात की जाए तो इसके लिए जिन कैंडिडेट से बी या बीटेक इन सीएससी, IT, ECE या फिर एमसीए या एमएससी कर रखा हो वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं अगर डेटा एंट्री ऑपरेटर पोस्ट की बात की जाए तो इसके लिए जिन कैंडिडेट से ग्रेजुएशन कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। अगर पोस्ट वाइज सैलरी डिटेल्स की बात की जाए तो असिस्टेंट सेक्रेटरी पोस्ट के लिए आपको मिल जाएगी पच्चीस हज़ार दो सौ चालीस रुपये से लेकर तिहत्तर हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ तक की सैलरी। Junior Clerk या कैशियर पोस्ट के लिए आपको मिल जाएगी पाँच हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये से लेकर इक्यावन हज़ार छः सौ पचास रुपये पर मंथ तक की सैलरी। System Administrator Posts के लिए आपको मिल जाएगी तेईस हज़ार तीन सौ दस रुपये से लेकर संतावन हज़ार तीन सौ चालीस रुपये पर मंथ तक की सैलरी। वहीं डेटा एंट्री ऑपरेटर पोस्ट के लिए आपको मिल जाएगी दस हज़ार छः सौ नब्बे रुपये से लेकर चवालीस हज़ार छः सौ पचास रुपये पर मंथ तक की सैलरी। अगर एज लिमिट यानी आयु सीमा की बात की जाए तो कैंडिडेट्स की आयु अट्ठारह वर्ष से लेकर चालीस वर्ष तक होनी चाहिए एक जनवरी दो हज़ार बाईस से पहले तक, यानी जिन कैंडिडेट्स की आयु अट्ठारह वर्ष या उससे अधिक है और चालीस वर्ष या उससे कम है वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। एप्लीकेशन फी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी इसके लिए आपको कोई भी आवेदन शुल्क देने की आवश्यकता नहीं है। वहीं सिलेक्शन प्रोसेस केवल इंटरव्यू पे ही बेस्ड होगा। और अगर अंत में बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो इस फॉर्म को भरने की प्रक्रिया उनतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस से स्टार्ट होगी, जो कि अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार तेईस तक चलेगी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस शॉर्ट वीडियो में आपको इस vacancy से रिलेटेड सारी जानकारी अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है या फिर कोई क्वेश्चन है तो उसे आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। साथ ही एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं दोस्तों, इस vacancy से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वो सारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस पर क्लिक करके आप Official Notification भी Download कर सकते हो और अपने फॉर्म के लिए आवेदन करना भी स्टार्ट कर सकते हो। तो फिर मिलता हूँ दोस्तों एक नए वीडियो में एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर। जय हिंद।